गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? मैं प्रकाश पोद्दार स्वागत करता हूं आपका CAREER FOUNDATION के मॉर्निंग करंट अफेयर शो में। दोस्तों आज 18 जुलाई है और इस वीडियो में हम लोग 18 जुलाई से रिलेटेड महत्वपूर्ण करंट अफेयर को देखेंगे। इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम लोग जानेंगे। दोस्तों जो लोग चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। इस वीडियो की पीडीएफ आपको मिल जाएगी हमारे टेलीग्राम चैनल पे, तो आप CAREER FOUNDATION की टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लें जो बिल्कुल फ्री है। ठीक है दोस्तों, आइए शुरू करते हैं आज का सेशन। हाल ही में किस पूर्व ऑस्ट्रेलियाई तेज गेंदबाज को स्पोर्ट्स अड्डा का नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है? तो दोस्तों बहुत ही आसान प्रश्न बन गया है क्योंकि ऑप्शन ही ऐसा दिया हुआ है कि आप आसानी से इसको कर सकते हैं। तेज गेंदबाज इस ऑप्शन में केवल एक ही है, ब्रेट ली, है ना। ब्रेट ली जो हैं ऑस्ट्रेलिया के पूर्व तेज गेंदबाज हैं जिनको किसका स्पोर्ट्स अड्डा का ब्रांड एम्बेसडर हाल ही में बनाया गया है। तो इसको आपको याद रखना है। हालांकि ये सारे के सारे क्रिकेटर ऑस्ट्रेलिया के ही हैं, लेकिन शेन वार्न एक स्पिनर थे, एक स्पिन गेंदबाज थे। एडम गिलक्रिस्ट जो कि एक विकेट कीपर बल्लेबाज थे, जबकि मैथ्यू हेडन एक बल्लेबाज थे। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विश्व सर्प दिवस किस दिन मनाया गया? तो दोस्तों विश्व सर्प दिवस यानी कि वर्ल्ड स्नैक डे हाल ही में मनाया गया है और ये हर वर्ष 16 जुलाई को विश्व स्नैक डे मनाया गया है। दोस्तों कब मनाया गया है? 16 जुलाई को विश्व स्नैक डे मनाया गया है। इस बात को आप लोग को ध्यान रखना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्व आईएएस अधिकारी और किस राज्य की पहली महिला चुनाव आयुक्त, है ना, यानी कि कौन से राज्य की पहली महिला चुनाव आयुक्त थी? नीला सत्यनारायण। उनका हाल ही में निधन हो गया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका करेक्ट आंसर जो होगा महाराष्ट्र हो जाएगा। महाराष्ट्र की पहली महिला चुनाव आयुक्त थी कौन? नीला सत्यनारायण, जिनका हाल ही में निधन हो गया है और ये महाराष्ट्र की थी, याद रखिएगा। महाराष्ट्र के बारे में अगर हम बात करें दोस्तों तो महाराष्ट्र के कुछ महत्वपूर्ण पर्यटन स्थल या फिर हम नेशनल पार्क को देखते हैं तो दोस्तों पर्यटन स्थल देखें तो अजंता का गुफा आप लोगों ने नाम सुना होगा। ठीक है, अजंता का गुफा कहाँ है? महाराष्ट्र में है। जो किस धर्म से रिलेटेड है दोस्तों? तो अजंता का गुफा जो है ना वो बौद्ध धर्म से रिलेटेड है। और आपको ये अगर पूछा जाता है कि अजंता का गुफा में कितनी गुफाएं हैं तो 29 गुफाएं हैं अजंता के अंदर। ठीक है दोस्तों, उसके अलावा एलोरा का गुफा भी महाराष्ट्र के औरंगाबाद ज़िले में है, एलोरा का गुफा। और एलोरा की गुफा के बारे में बात करते हैं तो एलोरा के गुफा में कुल 34 गुफाएं हैं, इसको आपको याद रखना है। 34 गुफाएं। इसमें भी अगर आप याद रखना चाहें तो इसमें 17 गुफाएं जो है वो किस धर्म की हैं? बौद्ध धर्म की हैं। ठीक है दोस्तों, 12 गुफाएं इसमें हिंदू धर्म की है, ठीक है, और बाकी जो गुफाएँ हैं वो जैन धर्म से संबंधित है दोस्तों। इस बात को आप लोग को याद रखना है एलोरा के गुफा के बारे में, ठीक है। एलोरा के गुफा के अंदर ही एक कैलाश मंदिर है जिसका निर्माण किसने कराया था? राष्ट्रकूट शासक कृष्णदेव प्रथम ने करवाया था। तो इतनी सारी जानकारी आपको इस क्वेश्चन के माध्यम से मिल गई है। अगला क्वेश्चन, दिल्ली सरकार ने खाद्य संरक्षा व मानक अधिनियम के तहत राजधानी में कितने वर्ष के लिए सुगंधित तंबाकू व तंबाकू मिश्रित उत्पादों की बिक्री व भंडारण पर पाबंदी लगा दी है दोस्तों? ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा एक साल के लिए पाबंदी लगाया गया दिल्ली सरकार के द्वारा। खाद्य संरक्षा व मानक अधिनियम के तहत राजधानी दिल्ली में एक वर्षों तक सुगंधित तंबाकू व तंबाकू मिश्रित उत्पादों की बिक्री व भंडारण पर पाबंदी लगा दी गई है। इस बात को आप लोग याद रखिएगा, है ना। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल हैं, अनिल बैजल वहाँ के उपराज्यपाल हैं दोस्तों, ठीक है। अगला क्वेश्चन, हाल ही में पाकिस्तान और किस देश के मध्य पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर यानी कि पीओके जो भारत का हिस्सा है, है ना, पीओके के सुधोटी जिले में 700 मेगावाट की आज़ाद पट्टन जल विद्युत परियोजना के लिए एक समझौता पर हस्ताक्षर किया गया है। तो दोस्तों ये पाकिस्तान और चीन के बीच हुआ है दोस्तों, ठीक है। पीओके के अंदर एक सुधे सुधोटी जिला है, वहाँ पे 700 मेगावाट का आज़ाद पट्टन जल विद्युत परियोजना पर समझौता पर हस्ताक्षर किया किसने? तो चाइना ने किया है दोस्तों। इस बात को आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में किस राज्य सरकार ने निजी यानी कि प्राइवेट हॉस्पिटल में कोरोना के इलाज हेतु तीन श्रेणी में फीस निर्धारित कर दी है? तीन श्रेणी में, ठीक है, अलग-अलग तरह का पेशेंट रहेगा, जो ज़्यादा गंभीर रहेगा उससे कम, उससे कम, इस तरह के लिए तीन श्रेणी में इलाज की फीस निर्धारित की गई है। तो ये पंजाब राज्य में की गई, याद रखिएगा, ठीक है। पंजाब राज्य के अंदर ऐसा किया गया है। कैप्टन अमरिंदर सिंह पंजाब के मुख्यमंत्री हैं। कमेंट करके बताइए आप लोग कि पंजाब के राज्यपाल कौन है दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में माइल जेडिनस जो कि एक फुटबॉल खिलाड़ी थे, उन्होंने संन्यास की घोषणा कर दी। ये कौन से देश के फुटबॉल खिलाड़ी थे दोस्तों? माओल, माओ, माइल जेडिनस, ठीक है, माओ सॉरी माइल जेडिनक जो थे वो किस देश के फुटबॉल खिलाड़ी थे? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया, ठीक है दोस्तों। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कहाँ है? ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबरा। और आप लोग याद रखिएगा ऑस्ट्रेलिया जिस महादेश में स्थित है उसको ओशियानिया महादेश भी कहा जाता है, ठीक है। क्या कहा जाता है? ऑस्ट्रेलिया महादेश को ओशियानिया महादेश भी कहा जाता है।
ब्राज़ील की राजधानी ब्राज़ीलिया है, आप लोग को पता है। पुर्तगाल की राजधानी कहाँ है दोस्तों? पुर्तगाल की राजधानी लिस्बन है। और उरुग्वे की राजधानी आप लोग को कमेंट करके बताना है, ठीक है। चलिए, केंद्रीय रेल मंत्री पीयूष गोयल ने के अनुसार भारतीय रेलवे अगले कितने साल में हंड्रेड परसेंट विद्युत चालित रेल नेटवर्क बना बना जाएगी, है ना। मतलब पीयूष गोयल अभी हाल में बोले हैं कि भारतीय रेलवे अगले कितने सालों में सौ परसेंट विद्युत चालित रेल नेटवर्क बना लेगी। तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा दोस्तों वो क्या होगा, आप लोग बताइए क्या होना चाहिए दोस्तों। तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा साढ़े तीन साल नहीं, साढ़े चार साल होगा। कितना हो जाएगा? साढ़े चार साल, याद रखिएगा। अगले साढ़े चार साल में आ, जो भारतीय रेलवे है वो क्या कर लेगी? हंड्रेड परसेंट विद्युत चालित रेल नेटवर्क बन जाएगी दोस्तों, इस बात को याद रखिएगा आप लोग, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस देश के प्रधानमंत्री एलिस एलिस आ, फाक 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 है ना, एलिस फाक फाक ने हाल ही में राष्ट्रपति को अपना इस्तीफा सौंप दिया है, है ना। किस देश के प्रधानमंत्री एलिस फाक फाक ने हाल ही में राष्ट्रपति को अपना इस्तीफा सौंप दिया है? तो इसका करेक्ट आंसर ट्यूनीसिया हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ट्यूनीसिया हो जाएगा। ट्यूनी ट्यूनीसिया की राजधानी पूछा जाता है, कभी-कभी कोई देश चर्चा में आता है तो राजधानी पूछा जाता है, तो ट्यूनिस इसकी राजधानी है। क्या दोस्तों? ट्यूनिस इसकी राजधानी है, इसको याद रखिएगा। और ट्यूनिस दिनार इसकी मुद्रा है। क्या है? ट्यूनिस दिनार जो है इसकी मुद्रा है दोस्तों, याद रखिएगा। ट्यूनीसिया की राजधानी ट्यूनिस है और यहाँ के प्रधानमंत्री एलिक्स फाक फाक जो है ना वो राष्ट्रपति को अपना इस्तीफा सौंप दिए हैं। भारत और किस देश ने भारत और आ, किस देश ने के बीच संपर्क की सुविधा के लिए न्याय व्यापार मार्ग खोला गया? भारत और किस देश के बीच में न्याय व्यापार मार्ग संपर्क की सुविधा के लिए खोला गया है? तो इसका करेक्ट आंसर भूटान है दोस्तों, है ना। भूटान की राजधानी थिम्पू है, आप लोग को पता है, ठीक है। और ये भारत का एक बहुत ही महत्वपूर्ण पड़ोसी देश है दोस्तों, जिसके साथ भारत के संबंध भी काफ़ी अच्छे हैं। ये सारे जो ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, भूटान, बांग्लादेश, ये दोनों स्थलीय पड़ोसी देश है, जबकि इंडोनेशिया जो है दोस्तों वो भारत का जलीय पड़ोसी देश के अंतर्गत आता है, ठीक है दोस्तों। चलिए, तो ये था आज का करंट अफेयर सेशन दोस्तों। आप लोग इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, हमारे टेलीग्राम चैनल में जुड़ जाइए, वहाँ पे आपको हर दिन के करंट अफेयर का पीडीएफ शाम के टाइम में मिल जाया करेगा, ठीक है। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, धन्यवाद दोस्तों।